आज हमें लेगू फोटो स्टूडियो देखेंगे जहाँ पर हमारी स्टालिस डॉल मैगजीन के लिए मॉडलिंग करेंगी हर फोटो स्टूडियो में एक ब्यूटी रूम है यहाँ पर स्टालिस लुक्स बनाती है हमारा फोटो स्टूडियो इस पूरे शहर का सबसे फ़र याड डॉल स्टूडियो है हम इसे बिना ब्यूटी रूम और वानिटी टेबल की मिना नहीं कर सकते इसे बनाने के लिए दो गोलेक बाइबारा की प्लेट्स ले ताकि आपको एक सेमी सरकुलर टेबल टॉप मिले शीशे के लिए छोटी एक बाइक के पीस ले और उन्हें फ्रेम पार्ट्स पर लगाए और टेबल लेक्स लगाए समान गैप्स में फ्रेम के आज़ पास देस गोल पीले पीस लगाए ताकि ये लाइट्स की तरह दिखे हमारा वानिटी टेबल तैयार है हमें बस इसकी उपर ज़रूरी समान रखना है जैसे के मेकप पालेट्स एक छोटा एक बाइन्स का पीस कॉटन पाट कंटेनर होगा हम मेना प्रश कपके नई रह सकते अगर फोटो शूट में ज़्यादा समय लगेगा तो मॉडल्स को अपने चेहरे को ताजा करना पड़ेगा कुछ थर्मल वाटर से अब चलो शीशा लगाती है रूलर की मदद से मेरर फ्रेम का साइज ले ले ग्रे और गोल्ड साइड्स वाला डबल साइड़िट कंटेक्शनरी कार्ट बोर्ड शीशे के तोर पर काम आएगा एक रूलर और एक चाक उसे थोड़ा बड़ा रिक्टैंगल कार्ट ले अब इस रिक्टैंगल को फ्रेम पर लगाए और फाल्तो को नों को कार्ट दे ताकि ये प्रोजेक्टिंग पार्ट्स में आ जाए शीशे को लगाए और हमारा वानिटी टेबल तैयार है और ये रही हमारी एलोल डॉल ऐसा लगता है वो इंतजार ने कर पा रही स्टालिश अलविल मागजीन में फोटो मॉडल बलने के लिए कितना फ्यार वानिटी टेबल है मैं फोटो शूट में मेकप और हैस्टैल करने के लिए बहुत एकसाइटेड हूँ पर मैं आपर कमफ़टीबल कैसी होंगी हाँ चलो एक वानिटी चेर बनाते हैं एक सफेद दो बाई दो के नौब के साथ एक बीस और इसके साथ एक सफेद और लाल बीस लगाए उसी साइस का अब पीछे के तरफ लाल सीट लगाए जिसके लिए हमें सफेद एक बाई चायर के ब्रिक्स चाहिए सीट को बीस पर लगाए एक बढ़िया एक रोटेटिंग मेकप चेर तयार है एलेवल को यह बहुत पसंद है वैसे हमें और मेकप चाहिए चलो देखते है इस बाग में क्या है वैसे तो यह मेकप बाग नहीं लगता एक लिपस्टे बहुत बढ़िया अब हुमारी एलेवल ब्यूटी मेकप के प्लीज आगे पुरा दिन शूटिंग है आपकी स्टारबक्स कैपेचीनो कुछ और चाहिए स्टूडियो तयार रखो मैं जब धी तयार हो जाऊंगी स्टूडियो में सबसे ज़रूरी चीज है एक प्रिफेशनल कामरा उसे बनाने के लिए हमें ये सब चाहिए एक ग्रे रंग की ब्रेक जिसमें बॉड़ी के लिए एक बाइदो का छेद हो एक खोल ग्रे वरनर, क्यामरा लेंज के लिए और एक एक बएदो के प्लेट, नॉब के साथ फ्लैश के लिए और दू कैप्स, फ्लैश के लिए ज़र वान, और एक काली, लेंज कैप के लिए लेंज कैप फिनिशिंग टाच है हम इसे उतार सकते हैं क्योंकि हमारा फाशन फोटोग्रफर यहां है हमें क्यामरा ट्राइ करना है हम ब्यूटी रूम में कुछ शॉट्स लेती है बहुत बढ़िया और कुछ साइट से तुम एक स्टार हो जब तुम चेंज कर रहे हो तो मैं कैमरा स्टार्ट पर लगा देती हूँ और क्लॉजिट कहाँ पर है हमी चाहिए एक जैसी 10 बाइ 20 की फ्लेट्स आप इसे दो डोर हिंजिस से आसानी से जोड सकते है शुक्र है इनसे फ्लेट्स अलग-अलग डिरेक्शन्स में मूव कर सकती है चलो पीछे कुछ सफेब भुक्स लगाए हमारी अलोल मॉडल्स इनके उपर उपने का प्रेटांग सकती है उसे डिस्टर मत करना वोहो तुम बहुत सुंदर हो हमें बड़िया फोटोस के लिए लाइट निक जाए फोटो स्टूडियोस में इसके लिए सॉक्ट बॉक्स इस इस्तिमाल होते है हमारी स्टूडियो में ये दो होंगे एक सॉक्ट बॉक्स बनाने के लिए छे बाइचे के ग्रे पैनल ले स्टांड को हिंच के नीचे लगाए और ये होगी एक ग्रे एक बाइचे के ब्रिक दो पैनल से बनी बेस के नीचे इसे लगाए एक ग्रे छे बाइचे का और एक काला चार बैचार का पैनल अब ये पूरा हो गया मॉडिल और पोटोग्रिफर सेट पर आ चुकी है वूपस ऐसे लगता है कि हमारी मॉडल बहुत गबरा गई और वो कुछ जरूरी भूल गई उसके शूज असिस्टेंट ये अच्छा है ये असिस्टेंट हमेशा पास रहती है ये शूज बहुत स्टालिश है अब अलबर डॉल सेट पर चमखने के लिए तयार है हमने इसे फोल्डिंग स्क्रीन और सॉक बॉक्स इससे बनाया है बार भी फोटो स्चूट के लिए एक लंबा स्टूल बनाने को खेती है और हम उसकी मदब करने के लिए खुश है इसे छे पीसिस से बनाए एक चार बार चार की फ्लेट एक गोल ब्रिक के साथ इसकी उपर अब एक गोल फ्लेट लगाए दो बाई बारा की फ्लेट के उपर लेक्ट लगाए आओ बैट हो बार भी क्या यह आरामदायक है मुस्कुराओ ये तस्वीरे हमारी ब्यूटी के पोटपोलियो में बहुत अच्छी लगेंगी लाजवाब पोटोशूट अभी बस शुरू हुई हुआ है और हमें कुछ मजीदार सेट चाहिए उनमें से एक को सेट करने के लिए हमें एक बैक ड्रॉप चाहिए एक फीला फोम पेपर काम करेगा टैलस ने बहुत अच्छी आउट्पिट बनाई है चलो इसमें कुछ फ्रेश आड़ करते है हमें एक लेगो फ्लार पॉट बनाएंगे ये रंगों का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है और एक लेगो की सेडिया और प्यारी है अब चलो सॉप बॉक्सें से कुछ और लाइट डार दे है तस्वीरी लाजवाब है हेई रुप जाओ क्या तुम ये जल्दी नहीं कर रही असिस्टेंट हमारे पास एक और सेट है हाँ ये सेडिया तो बहुत भारी है कितनी बड़ी आसिस्टेंट है हमें बस फोम फेपर बागड्रॉप को हटाना है चलो अब एक और बन सेट बनाती है ग्रेफ फोल्डिंग स्क्रीन बागड्रॉप के साथ बीच में एक सजावटे ग्रेट के साथ एक सफेद आर्ट बायार्ट के प्लेट ले हमें एक ब्राइट पिंग लेग उस्टेर केस बिज़ाईए इसे सीधा खड़ा रखने के लिए हमें साथ एक बाचार की ब्रिक्स जाईए इसे एक पानिल में जोड़ी और इसे स्टेर केस पर लगा दी अब आप इसे ग्रेट बांग ड्रॉप के साथ लगा सकती है कुछ पत्ती और फूल लगाएं एक लेगू बेंच और एक बिंड यहाँ पर एक त्यारी सी लेगू पाइक बहुत अच्छी लग रही है हमें इस स्टाइलिश से और वो काम करने का इंतिजार ने कर पा रही हमारी बहुत अच्छी फोटोज आएं और अब हमने इने अलग कर लिया एक पंखे के बिना स्टूडियो स्टूडियो नहीं अब अपने बालों को उड़ाएंगे और शोट बहुत अच्छा आएगा एक फैन बनाने के लिए एक स्क्वेर बेस को घूमने वाले सोकल की साथ एक लाल सोकल पर लगाएं और अब इस पीस को एक बाई बारा की प्लेट पर लगाएं एक ग्री एक बाई एक की ब्रिक को बूसरी प्लेट पर लगाएं बीच के छेट से ले जाते हुए अब हम स्टैन पर इस फैन को लगापाएंगे अब लाल लेगो परटिंस लगाएं फैन को अन करने के लिए और ये काम किया हमें बस इसे स्टूडियो पे ट्राइ करना है स्टैल लोला को सबसे स्टैलिश और सुन्दर फोटोस चाहिए हवा से उसके माल लोडते हुए बहुत सुन्दर लग रहे है लोला हमें लगता है तुम्हें एजिंट चाहिए तुम मॉडल बनने के लिए पैदा हुई थी पर सबसे पहले तुम्हें बढ़िया फोटोस का पोटफोलियो बनवाना होगा क्या तुम स्टुडियो में काम करना चाहती हो हमें बिल्कुल ग्रीन स्क्रीन चाहिए होगी अच्छा किया लोला थोड़े और क्लोस चॉर्ट्स और तुम्हें एक असली मॉडल हो अज बहुत अच्छा फोटोशूट था हमारी डॉल्स ठक गई है और उन्हें नहाने के ज़रूरत है क्योंकि कल एक नया फोटोशूट है वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करें कि आप अपनी डॉल के लिए लेगो से क्या बनाना चाहेंगे बेल पर क्लिक करें ताकि आप हमारी कोई भी डॉल वीडियो मिस ना करें लाली लोपर